अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ NOVEMBER WEIGHT LOSS CHALLENGE share करने वाली हूँ और इंशाल्लाह नवंबर के महीने में हम 15 KG weight lose करेंगे। आज की इस वीडियो में मैं जो DIET PLAN आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, इससे ना सिर्फ आपका वजन कम होगा बल्कि आपका बेली भी कम होगा, बॉडी का फैट भी कम होगा। इसके अलावा जिनको क्रेविंग बहुत ज़्यादा होती है, क्रेविंग कैसे कंट्रोल करनी है, स्टक वेट को लूज़ कैसे करना है, वो भी मैं आज की इस वीडियो में आप लोगों को फुल गाइड करूंगी और आपको चैलेंज देने वाली हूँ 30 डे का। हम चैलेंज लेंगे 30 डे में, इंशाल्लाह ये सारी प्रॉब्लम भी रिजॉल्व करेंगे, अपना वेट भी कम करेंगे और अपना बेली फैट भी कम करेंगे। ये DIET PLAN जो है ये सब फॉलो कर सकते हैं जिनको पीसीओएस है, जो थायराइड के पेशेंट हैं, शुगर पेशेंट, जिनको हार्मोनल इशू है, हार्मोन्स इम्बैलेंस है, इसके अलावा जो मदर्स हैं फीड करवाती हैं और जो school going, college going, university going, 16 plus जितनी भी ख़वातीन हैं, आप सब इस DIET PLAN को फॉलो करके अपना वेट कम कर सकते हैं और अपना बेली भी कम कर सकते हैं। बस आपने एक काम करना है कि आपने वीडियो को स्टार्ट से एंड तक फुल वॉच करना है। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है क्योंकि मैं आपको फुल गाइड करूंगी, तो आपने वीडियो स्टार्ट से एंड तक फुल वॉच करनी है। और जो मेरे चैनल पर न्यू है, जिन्होंने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। तो आप में से जो जो नवंबर के महीने में WEIGHT LOSS CHALLENGE accept करना चाहता है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिएगा। और जिन्होंने अक्टूबर के महीने में वेट लूज किया है उन्होंने भी अपना फीडबैक ज़रूर देना है ताकि बाकी भी मोटिवेट होकर चैलेंज एक्सेप्ट करें और वेट लूज करके दिखाएं। तो आप इस वीडियो को अपनी सारी फ्रेंड्स एंड फैमिली में भी शेयर कर सकते हैं, मिलके चैलेंज ले सकते हैं नवंबर के महीने का, और जिसका जितना वेट लूज होगा आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करना है, ठीक है। तो वेट लूज करने के लिए सबसे पहली चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, वो है मेंटली प्रिपेयर। आपने अपने माइंड को पक्का कर लेना है कि मैंने वेट कम करना है और वेट कम होगा, वज़न जो मर्जी हो जाए मैंने कम करके दिखाना है, ठीक है। आपने नेगेटिव नहीं रहना, आपने पॉजिटिव रहना है, आपका वेट कम होगा ही होगा। जितने पॉजिटिव रहेंगे उतने अच्छे आपको रिजल्ट मिलेंगे और मेहनत भी आप उतनी ही लगन से करेंगे। इसके बाद जो सेकंड चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वो है वेट चेक। तो चैलेंज लेने से पहले आपने अपना वेट ज़रूर चेक कर लेना है। सिर्फ आपने अंदाज़ा नहीं लगाना बल्कि आपने वेट मशीन परचेज करनी है, वो भी डिजिटल। मैं यहाँ पे शो कर देती हूँ, आप देख लीजिए। ये इजीली मार्केट से भी मिल जाएगी आपको, फार्मेसी से भी मिल जाएगी। तो आप वेट स्केल ज़रूर परचेज कर लीजिएगा और जितना भी आपका वेट है वो आपने एक डायरी में मेंशन कर लेना है। डेट के साथ आप मेंशन कर लें कि इस डेट को आपका इतना वेट था। हर वीक आपने अपना वेट ज़रूर चेक करना है। इसके बाद आपने अपना बीएमआई चेक करना है। उसके लिए आपने गूगल में सर्च करना है बीएमआई कैलकुलेटर। वहां पे आपने अपनी हाइट जो है वो सेंटीमीटर में मेंशन करनी है, अपना करंट वेट मेंशन करना है, अपना जेंडर मेंशन करना है। उसके बाद आपने कैलकुलेट करना है, आपके सामने आपका बीएमआई आ जाएगा। अगर ग्रीन जोन में है, सिर्फ पेट कम करना है तो भी आप इस DIET PLAN को फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। अगर येलो में है तो आपका ओवरवेट है, अगर पिंक है तो भी ओवरवेट है, अगर रेड और मरून की तरफ आपका बीएमआई जा रहा है तो ये बहुत ज़्यादा डेंजर जोन में है। आपको अपना बीएमआई जो है वो ग्रीन जोन तक लेके आना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ वेट चार्ट भी शेयर कर देती हूँ। आपकी हाइट के मुताबिक आपका वेट कितना होना चाहिए, आप उसके मुताबिक भी अपना टारगेट फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें हैं, इन तीन चीज़ों को आप ज़रूर फोकस में रखिएगा। अच्छा, ये DIET PLAN वर्क करेगा अगर आप ये तीन चीज़ें हमेशा के लिए छोड़ देंगे, आपका वेट कभी भी बाउंस बैक नहीं होगा, गेन नहीं होगा। और कोई भी DIET PLAN फॉलो करेंगे, जब तक ये तीन चीज़ें आप अवॉइड नहीं करेंगे आपको रिजल्ट नहीं मिलने वाले, आपका वेट स्टक होगा, आपका वेट कम नहीं होगा। पहली जो चीज़ है वो आपको बिल्कुल अवॉइड करनी है, ख़ास तौर पे ये थर्टी डे जो आप चैलेंज ले रहे हैं उसमें थर्टी डे का ये भी चैलेंज लें कि थर्टी डे में हमने वाइट शुगर बिल्कुल अवॉइड करनी है, वाइट शुगर आप बिल्कुल कट कर दें, क्योंकि वाइट शुगर की वजह से इंसुलिन स्पाइक करता है, जिसकी वजह से आपका वेट कभी भी कम नहीं होता, ठीक है। पहली चीज़ वाइट शुगर आपने बिल्कुल अवॉइड करनी है। दूसरी चीज़ शुगरी प्रोडक्ट, यानी वाइट शुगर के साथ साथ जो मीठी चीज़ें हैं वो भी आपने बिल्कुल अवॉइड करनी है। उसमें बेकरी के आइटम्स आ जाती हैं, जितनी भी बेकरी प्रोडक्ट हैं वो आ जाती हैं। इसके अलावा स्वीट्स, चॉकलेट, कैंडीज, जितनी भी शुगरी प्रोडक्ट हैं ये आपने बिल्कुल कट करनी है। इसके अलावा जो थर्ड बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपने अवॉइड करनी है वो है फास्ट फूड, जंक फूड, ठीक है। बाहर का खाना आपने नहीं खाना और फास्ट फूड बिल्कुल भी नहीं खाना। ये पिज़्ज़ा, बर्गर, जितना भी जंक फूड है वो नहीं खाना, फास्ट फूड आपने नहीं खाना। घर का खाना खाना है, साफ सुथरा खाना है, बाहर से मंगवा के खाना बिल्कुल भी नहीं खाना। इसके अलावा tin food, can food, pack food, ये भी सब आपने अवॉइड करना है, ठीक है। ये जो तीन चीज़ें हैं ये आप मस्ट अवॉइड करेंगे तो ही आपको रिजल्ट मिलने वाले हैं, तो ही आपका वेट कम होगा, अदरवाइज आपका वेट कम नहीं होगा। तो अभी हम स्टार्ट करेंगे DIET PLAN, और DIET PLAN जो है वो सुबह मॉर्निंग टू नाइट का होगा। और जो जो बात मैं अभी आपको बताने वाली हूँ काइंडली ध्यान से देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा वीडियो। जो चीज़ें मैं बता रही होती हूँ, बता चुकी होती हूँ, वही चीज़ आप कमेंट बॉक्स में पूछ रहे होते हैं, ठीक है। अगर आप वीडियो फुल वॉच कर लेंगे तो आपको परेशानी नहीं होगी, आपका वेट स्टक नहीं होगा और आपका वेट कम होगा ही होगा। बस ध्यान से आप वीडियो ज़रूर देखिएगा। थोड़ी सी लंबी हो जाएगी क्योंकि मैं आपको गाइड कर रही हूँ अच्छे तरीके से, ताकि आपको कोई परेशानी ना हो, कोई प्रॉब्लम ना हो weight lose journey में। तो डाइट पे हम स्टार्ट करेंगे सुबह मॉर्निंग ड्रिंक से, और मॉर्निंग ड्रिंक की मैं आपको फाइव ऑप्शन देने वाली हूँ। तो फर्स्ट ड्रिंक ले सकती हैं मदर्स जिनके बच्चे फीड करते हैं और जिनका बेली बहुत ज़्यादा निकला हुआ है, बेली से परेशान है, वो ले सकते हैं जीरा वाटर या जीरा टी। जीरा वाटर या जीरा टी को बनाने के लिए आपने रात में ही प्रिपरेशन करनी है। उसके लिए आपने वाइट जीरे का इस्तेमाल करना है। वन टेबल स्पून आपने वाइट जीरा लेना है, एक ग्लास रूम टेम्परेचर पानी में आपने भिगो देना है, सुबह आपने इसको छान के पी लेना है, ठीक है। विंटर आ चुका है, आप थोड़ा सा इसको गर्म करके भी पी सकती हैं। इसके अलावा सेकंड ऑप्शन उनके लिए है जिनकी बॉडी पे फैट बहुत ज़्यादा है, वेट उनका स्टक हो चुका है, वेट कम नहीं हो रहा, और जो शुगर के पेशेंट है वो भी इस ड्रिंक का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप ले सकते हैं एप्पल साइडर विनीगर, और एप्पल साइडर विनीगर वही इस्तेमाल करना है जो मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे शो कर रही हूँ। ये आपने परचेज कर लेना, और इसका इस्तेमाल करने का सही तरीका ये है कि वन ग्लास आपने रूम टेम्परेचर पानी लेना है और वन जस्ट टी स्पून आपने ये एप्पल साइडर विनेगर ऐड करना है। अच्छी तरह मिक्स करें, स्ट्रॉ के साथ इस्तेमाल करें। इसके अलावा थर्ड ऑप्शन उनके लिए जिनकी बॉडी पे बहुत ज़्यादा स्वेलिंग है, उनका वेट भी स्टक हो चुका है, बॉडी डिटॉक्स नहीं है, पेट बहुत ज़्यादा निकला हुआ है, गैस ब्लोटिंग का बहुत ज़्यादा इशू रहता है, वो ले सकते हैं अजवाइन टी। अजवाइन टी को बनाने के लिए आपने वन कप करना है गर्म पानी और उसमें टू पिंच टू पिंच आपने अजवाइन ऐड कर देनी है। जस्ट टू मिनट के लिए बॉयल देना है, उसके बाद आपने छान के पी लेना है। थोड़ा ठंडा करके भी पी सकती हैं और गरम गरम जैसे आप चाय पीती हैं वैसे भी पी सकती हैं। इसके अलावा जिनको क्रेविंग बहुत ज़्यादा होती है, भूख बहुत ज़्यादा लगती है, भूख को कैसे सप्रेस करना है, क्रेविंग कैसे कंट्रोल करनी है, वो ले सकते हैं सिनेमन टी। सिनेमन टी बनाने के लिए आपने वन स्टिक लेनी है सिनेमन, लेकिन जस्ट वन इंच की, ठीक है। वन इंच की सिनेमन ले लें, रात में ही आप रूम टेम्परेचर पानी में भिगो के रख दें, थोड़े से नीम गर्म पानी में भी आप भिगो सकती हैं, ढक के रख दें और सुबह आपने इसका इस्तेमाल करना है। गर्म करके भी कर सकती हैं और एज इट इज़ भी इसका इस्तेमाल कर सकती हैं। इसके अलावा जो थायराइड के पेशेंट हैं, जिनको पीसीओएस का इशू है, हार्मोनल इशू है, वो ले सकते हैं मेथी दाना। मेथी दाने के आपने सिर्फ पाँच से छः दाने ही इस्तेमाल करने हैं, ठीक है। आप कह सकते हैं हाफ टी स्पून, हाफ टी स्पून जो छोटा स्पून होता है उसका भी हाफ। आपने एक गिलास पानी में मेथी दाना भिगो के रख देना है और सुबह आपने इसको छान के पी लेना है। इसके अलावा आप कोरिएंडर वाटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कोरिएंडर मैं शो कर देती हूँ, जो सूखा धनिया होता है वो आपने वन टेबल स्पून लेना है, वो रात में ही आपने एक गिलास पानी में भिगो के रख देना है और सुबह आपने इसको छान के पी लेना है, ठीक है। ये पाँच से छः मैंने आपको ड्रिंक बता दी हैं, जो जो आपको पसंद है, जो आपके मुताबिक है, वो आप चूज कर लीजिए और डेली आप इसका कंज्यूम कर सकती हैं। तो मॉर्निंग ड्रिंक लेने के बाद आपने सात से दस मिनट यानी सेवन टू टेन मिनट की एक्सरसाइज ज़रूर करनी है। जस्ट जॉगिंग एक्सरसाइज भी कर सकती हैं, जो वॉकिंग एक्सरसाइज होती है सिंपल सी वो भी कर सकती हैं। इसके अलावा आप ब्रिस्क वॉक भी कर सकती हैं अगर आप बाहर जा सकती हैं, और हल्की फुल्की वॉक भी कर सकती हैं। लेकिन सात से दस मिनट आपने एक्टिव ज़रूर रहना है, अपनी बॉडी को एक्टिव ज़रूर रखना है ताकि आपकी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन तेज़ हो और आपका मेटाबॉलिज्म भी फास्ट हो, ठीक है। वॉक एक्सरसाइज से आपका मेटाबॉलिज्म फास्ट होता है, घर का खाना खाने से, साफ सुथरा खाना खाने से आपका मेटाबॉलिज्म फास्ट होता है, जिसकी वजह से आपका वेट तेज़ी से कम होता है, आपका वेट स्टक नहीं होता। सिर्फ खा पी के बैठ जाने से आपका वजन कभी भी कम नहीं होने वाला, इस चीज को आपने जरूर फोकस में रखना है। सिर्फ सात से दस मिनट आपने एक्सरसाइज या वॉक जरूर करनी है। इसके बाद बात कर लेंगे ब्रेकफास्ट की। ब्रेकफास्ट जो है आपका नौ बजे तक हो जाना चाहिए, ठीक है। आठ से नौ बजे के बीच में आपने अपनी ड्रिंक लेनी है और ड्रिंक के तकरीबन आधे घंटे बाद आपने सुबह का नाश्ता करना है। सिंपल सी मैं तीन से चार ऑप्शन दूंगी, जो आपको पसंद है वो आप पिक कर सकती हैं और इनमें से आप चेंज भी कर सकती हैं, ठीक है। जो ऑप्शन दिए हैं जस्ट आपने वही फॉलो करनी है। तो ब्रेकफास्ट में सबसे बड़ी जो आप गलती करते हैं जिसकी वजह से आपका वेट स्टक हो जाता है, वजन आपका रुक जाता है, कम नहीं हो पाता, वो ये है कि आप बहुत ज़्यादा हैवी ब्रेकफास्ट कर लेते हैं। सारी रात भूखा रह के अगर सुबह आप हैवी ब्रेकफास्ट कर लेंगे, सुबह का नाश्ता बहुत ज़्यादा हैवी कर लेंगे, तो जो इंसुलिन है वो स्पाइक करेगा, वेट आपका कभी भी कम नहीं होगा। तो आपने ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी। सुबह आपने बिल्कुल लाइट खाना है, हल्का फुल्का खाना है, जिसमें फाइबर है वो खाना है और प्रोटीन लेना है। तो सबसे पहली ऑप्शन है आपने वन स्लाइस लेना है ब्राउन ब्रेड का, ब्राउन नहीं ब्राउन ब्रेड या फिर मल्टी ग्रेन ब्रेड, उसका एक स्लाइस लेना है और वन टेबल स्पून आपने पीनट बटर लेना है। तो पीनट बटर भी अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए, मार्केट से आपको मिल जाएगा। मैं यहाँ पे शो कर देती हूँ कैसा होता है, आप देख लीजिए। ये आपने वन टेबल स्पून लेना है, आपने वन स्लाइस ब्रेड पे स्प्रेड करना है। तो इसके ऊपर आपने हाफ बनाना स्लाइस कर देना है और टू पिंच आपने जो सिनेमन है, सिनेमन पाउडर, वो आपने स्प्रेड कर देना है, ठीक है। ये आप खाएंगे सुबह नाश्ते में, इससे आपको फाइबर भी मिलेगा और आपका पेट भी फुल रहेगा, आपको भूख जो है वो फील नहीं होगी। इसके साथ ले सकती हैं आप milk tea, milk coffee, black coffee या ग्रीन टी, ठीक है। तो मिल्क कॉफ़ी भी ले सकती हैं, मिल्क टी भी ले सकती हैं, लेकिन विदाउट शुगर। शुगर ऐड करेंगी तो फिर आपका वेट कम नहीं होगा। ये पहली ऑप्शन होगी। इसके बाद सेकंड ऑप्शन है, आप चिकन सैंडविच ले सकती हैं, लेकिन जो ब्रेड आपने इस्तेमाल करनी है वो ब्राउन ब्रेड या मल्टी ग्रेन ब्रेड, ठीक है, वही आपने इस्तेमाल करनी है। आप आप चिकन सैंडविच भी बना सकते हैं, आप वेजिटेबल सैंडविच भी बना सकती हैं। इसके अलावा अगर आप एग सैंडविच बनाना चाहें वो भी बना सकती हैं, ऑमलेट के साथ सैंडविच बनाना चाहें तो उसका सैंडविच भी बना सकती हैं, ठीक है। ये टू सैंडविच आप खा सकती हैं। इसके साथ आप मिल्क टी भी ले सकती हैं विदाउट शुगर, और ग्रीन टी का इस्तेमाल भी कर सकती हैं। ग्रीन टी में भी आपने शुगर ऐड नहीं करनी। इसके बाद हम थर्ड ऑप्शन में ले सकते हैं दलिया। आप दलिया ले सकते हैं, ओटमील का इस्तेमाल कर सकते हैं। बनाने का तरीका ये है कि आपने थ्री टेबल स्पून दलिया लेना है या ओटमील लेना है और उसको आपने पहले पानी में पकाना है और जब ये पक जाएगा उसमें हाफ ग्लास आपने मिल्क शामिल करना है, उसमें आपने शुगर का इस्तेमाल नहीं करना। मिल्क शामिल करने के बाद दो से तीन मिनट के लिए पकाना है। उसके बाद आप ठंडा कर लें। ठंडा करने के बाद आप इसमें थोड़ा सा हनी ऐड कर सकती हैं, खजूरें ऐड कर सकती हैं। इसके अलावा इसमें आप एप्पल और बनाना भी ऐड कर सकती हैं, ब्लूबेरी भी ऐड कर सकती हैं, ठीक है। ये वन बाउल बन जाएगा, ये सुबह आप नाश्ते में खा सकती हैं। इसके अलावा नेक्स्ट ऑप्शन है, आप टू बॉयल एग ले सकते हैं, साथ में आपने वन एप्पल का इस्तेमाल करना है और एक से दो खजूरों का इस्तेमाल करना है, ठीक है। ये ऑप्शन भी है आपके पास। इसके अलावा जो शेक पीना पसंद करते हैं, जिनको मिल्क शेक पसंद है, स्मूदी पसंद है, वो किसी भी एक फ्रूट की वन ग्लास मिल्क शेक ले सकते हैं या स्मूदी ले सकते हैं। लेकिन मिल्क शेक और स्मूदी को बनाने के लिए आपने लो फैट मिल्क का इस्तेमाल करना है और उसमें भी आपने शुगर ऐड नहीं करनी। तो ये होगी ब्रेकफास्ट की ऑप्शंस। आप किसी एक को पिक कर सकती हैं या डेली इनमें से आप चेंज भी कर सकती हैं। इसके बाद मैं आपको मिड मॉर्निंग स्नैक का बता देती हूँ। मिड मॉर्निंग स्नैक आप सुबह ग्यारह से बारह बजे के बीच में ले सकते हैं और मिड मॉर्निंग स्नैक में आप खा सकते हैं टू डेट्स, यानी दो खजूरों का इस्तेमाल कर सकती हैं और इसके साथ आपने वन ग्लास इसबगोल का पानी पीना है, यानी इसबगोल आपने वन टेबल स्पून इस्तेमाल करना है और वन ग्लास आपने रूम टेम्परेचर पे पानी लेना है। यहाँ मैं मैं दिखा देती हूँ इसबगोल कैसा होता है। इससे आपका वेट कम होता ही होता है, आपको ब्लोटिंग नहीं होगी, आपको भूख नहीं लगेगी, आपका वेट स्टक नहीं होगा और आपको कॉन्स्टिपेशन का इशू नहीं होगा। जिनको ये सारे इश्यूज हैं या वो डरते हैं कि हम DIET PLAN फॉलो करेंगे, पता नहीं हमारा वेट कम होता है या नहीं होता, तो, तो आप दिन में एक से दो दफ़ा इसबगोल का पानी पी सकते हैं, ठीक है। उसको बनाने के लिए आपने वन टेबल स्पून इसबगोल लेना है, एक ग्लास पानी में आपने भिगो देना है अच्छी तरह मिक्स करके, ठीक है। दस से पंद्रह मिनट रेस्ट दें, उसके बाद आप पी लें। तो अभी लंच की बारी आ जाती है। लंच का टाइम दो बजे है। टू पी एम पे आपने अपना लंच करना है। लंच की मैं तीन ऑप्शन दूंगी, सिंपल सी, अफोर्डेबल, हर कोई इसको फॉलो कर सकता है, ठीक है।
पहली ऑप्शन है लाल लोबिया यानी रेड बीन्स। वन बाउल आप रेड बीन्स सैलेड खा सकते हैं, उसमें खूब सारी वेजिटेबल ऐड करके, अपनी पसंद के स्पाइसेस ऐड करके। इसके बाद सेकंड ऑप्शन है आप कॉर्न चाट ले सकते हैं, खूब सारी वेजिटेबल ऐड करके, जितने भी स्पाइसेस पसंद है वो ऐड करें। वन बाउल आप कॉर्न चाट का खा सकती हैं, ठीक है। जो छोटा बाउल है वो खा सकते हैं, 300 ग्राम तक आप जो है वो चाट का इस्तेमाल कर सकती हैं। इसके बाद थर्ड ऑप्शन वो भी चाट की है, उसमें आप ब्लैक चने की चाट ले सकती हैं, उसमें भी आपने खूब सारी वेजिटेबल ऐड करनी है। इसके अलावा अगर आप योगर्ट ऐड करना चाहें, दही ऐड करना चाहें, वो भी आप ऐड कर सकती हैं। लंच में आपने चाट का ही इस्तेमाल करना है, अगर नहीं लेना चाहते तो फिर आप सिंपल जो है वो कच्ची सब्जियों का सैलड भी ले सकती हैं। तो अभी मैं आपको इवनिंग स्नैक का बता देती हूँ। शाम के टाइम पे अगर आपको भूख लगती है तो उस टाइम पे आप क्या क्या खा सकते हैं वो मैं बता देती हूँ। बाकी सारी चीज़ें जो अनहेल्दी फूड है वो आपने अवॉइड करना है, ठीक है। आप हैंड्स ऑफ नट्स खा सकते हैं जितने आपके हाथ में आ जाएं। इसके अलावा ब्लैक भुने हुए चने वो भी आप खा सकती हैं। इसके अलावा जिनको भूख बहुत ज्यादा लगती है और चॉकलेट भी पसंद है वो ब्लैक चॉकलेट की ऑप्शन ले सकते हैं, मिल्क चॉकलेट नहीं, ब्लैक चॉकलेट। ये खाने में थोड़ी सी कड़वी होती है लेकिन इसको खाने के बाद आपकी भूख एकदम से ख़त्म हो जाती है। आप इसके वन टू टू बार जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं, ये ज़्यादा क्वांटिटी में खाई भी नहीं जाती, ठीक है। एक से दो बार ले लेंगे तो आपकी भूख बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो इवनिंग टी में जो आप ले सकते हैं उसमें ऑप्शन मिल्क टी की भी है। अगर आपने सुबह नहीं मिल्क टी ली, शाम में ले सकते हैं, लेकिन विदाउट शुगर और एक छोटा कप। शुगर ऐड कर ली तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है। शुगर आपने बिल्कुल अवॉइड करनी है। तो मिल्क टी के अलावा ब्लैक कॉफ़ी का इस्तेमाल कर सकती हैं आप, ग्रीन टी का इस्तेमाल कर सकती हैं, माचा टी का इस्तेमाल भी कर सकती हैं, जिंजर टी का इस्तेमाल भी कर सकती हैं, लेकिन किसी भी टी में आपने शुगर या हनी ऐड नहीं करना। तो ये हो गया इवनिंग स्नैक। और इवनिंग स्नैक आप चार से पाँच बजे के बीच में ले सकते हैं। और इवनिंग स्नैक लेने के बाद आपने thirty to forty minute walk ज़रूर करनी है। इस DIET PLAN के साथ वॉक नहीं करेंगे वेट उतनी तेज़ी से कम नहीं होगा। और जिनका वेट स्टक हो चुका है उसके पीछे भी यही रीज़न होती है, जस्ट आप DIET PLAN फॉलो करते हैं और खा पी के आप बैठ जाते हैं लेकिन वॉक नहीं करते। जब तक आप चलेंगे फिरेंगे नहीं आपकी बॉडी का फैट लूज नहीं होगा। जब फैट लूज नहीं होगा ना आपके इंच लूज होंगे, ना बेली कम होगा, ना ही आपका वेट कम होगा। तो इस चीज़ को प्लीज़ समझें कि DIET PLAN के साथ साथ वॉक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक्सरसाइज अगर आप नहीं कर सकते कोई बात नहीं, वीक में आप दो से तीन दफ़ा एक्सरसाइज कर सकते हैं, लेकिन वॉक जो है वो आपने डेली करनी है। थर्टी टू फोर्टी मिनट इस DIET PLAN के साथ वॉक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सुबह दस मिनट कर लें या सुबह पंद्रह मिनट कर लें, शाम में पंद्रह मिनट कर लें और रात को डिनर के बाद पंद्रह मिनट कर लें। जितनी भी आपको बीमारियां लगी हुई हैं, बेशक वो थायराइड है, पीसीओएस है, हाई बीपी है, शुगर है, इन सारी बीमारियों का हल जो है वो वॉक है। वॉक नहीं करेंगे आपका वेट कम नहीं होगा, वॉक नहीं करेंगे तो ये सारी बीमारियां आपके साथ जुड़ी रहेंगी। अगर आप चाहते हैं कि आपको ये बीमारियां भी ना लगे और आपका वेट भी कम हो, वेट गेन ना हो, तो डेली आपको थर्टी टू फोर्टी मिनट कम से कम वॉक करनी ही करनी है। इसके बाद मैं आपको डिनर का बता देती हूँ। डिनर का टाइम फिक्स है आठ बजे, रात आठ बजे तक आपका डिनर फिनिश हो जाना चाहिए। और डिनर करने के बाद बराए मेहरबानी आपने स्नैकिंग नहीं करनी।
रात को आपने जल्दी सोना है और सुबह जल्दी उठना है। नींद पूरी नहीं होगी तो वेट आपका कम नहीं होगा, स्ट्रेस लेंगे वेट कम नहीं होगा, और रात को उठ उठ के स्नैकिंग करेंगे तो भी आपका वेट कम नहीं होगा, वेट आपका स्टक रहेगा। तो इन चीज़ों को भी आपने फोकस में ज़रूर रखना है। तो डिनर की पहली ऑप्शन में मैं आपको रोटी की ऑप्शन दूंगी। रोटी हमने पूरा दिन नहीं खाई, हम रात में खा सकते हैं, लेकिन रोटी जो है वो वाइट आटा या मैदे की रोटी नहीं होनी चाहिए। जस्ट आप होल व्हीट यानी जो चक्की का आटा होता है उसका इस्तेमाल कर सकती हैं, आप बाजरे का आटा इस्तेमाल कर सकती हैं, मल्टी ग्रेन का आटा भी इस्तेमाल कर सकती हैं। रोटी की क्वांटिटी जो है वो 60 टू 70 ग्राम की होनी चाहिए, एक ही रोटी आप इस्तेमाल कर सकती हैं। अगर आपके पास किचन स्केल नहीं है, आप पेड़े का साइज़ नहीं कर सकती, तो उसके लिए मैं बता देती हूँ जो आपके हाथ के बराबर जितनी रोटी होती है वो आप ले सकती हैं। मोटी रोटी नहीं, बिल्कुल बारीक सी रोटी लेनी है। इसके अलावा जो मुझे पाकिस्तान से देख रहे हैं वो हाफ रोटी का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो इंडियंस हैं वो दो रोटी का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तानी रोटी का साइज़ बड़ा होता है और इंडियन रोटी का साइज़ जो है वो स्मॉल होता है। रोटी की क्वांटिटी आपने कम करनी ही करनी है। इसके साथ जो सालन सब्ज़ी इस्तेमाल कर रही हैं उसकी क्वांटिटी आप डबल कर सकती हैं, साथ में सैलड का इस्तेमाल आपने ज़रूर करना है। इसके बाद सेकंड ऑप्शन है राइस की, जो बॉयल राइस खाना पसंद करते हैं या डेली उनके घर राइस बनते हैं वो राइस खा सकते हैं। आप eight to ten table spoon जो है वो राइस ले सकते हैं, साथ में दाल, राजमा, सब्जी, कड़ी जो कुछ बना हुआ है वो आप ले सकते हैं। लेकिन कोशिश करनी है जो आपने खाना बनाना है वो कम ऑयल में बनाओ, ठीक है। अगर आपके घर में ज़्यादा ऑयल में खाना बनता है तो ऑयल आपने हटा के ही जो सब्जी सालन है उसका इस्तेमाल करना है, ठीक है। और अगर आपके घर में किसी दिन बिरयानी बन जाए तो आप बिरयानी भी खा सकती हैं, पुलाव भी खा सकती हैं, उसकी क्वांटिटी भी आपने eight to ten table spoon ही रखनी है और बाकी प्लेट जो है वो आपने सैलड से भर लेनी है, ठीक है। इसके अलावा आप घर के बने हुए दो चिकन के कबाब ले सकती हैं और उसके साथ भी दही रायते का आप इस्तेमाल कर सकती हैं, लेकिन इसके साथ आपने रोटी का इस्तेमाल नहीं करना। तो ये होगी डिनर की ऑप्शन। आप इनमें से किसी एक को पिक कर सकती हैं या डेली चेंज भी कर सकती हैं, लेकिन जितनी क्वांटिटी बताई है उतनी ही आपने इस्तेमाल करनी है, ठीक है। तो इसके बाद हम नाइट टी लेंगे। नाइट टी आपने डिनर के आधे घंटे बाद लेनी है। उसको बनाने के लिए आपने वन टेबल स्पून सौंफ लेना है, वन पिंच आपने अजवाइन लेनी है और चार से पांच पत्ते जो है वो मिंट लीफ के इस्तेमाल करने हैं, ठीक है। फ्रेश है तो फ्रेश भी इस्तेमाल कर सकती हैं, अगर ड्राई है मिंट लीव्स वो भी इस्तेमाल कर सकती हैं। इस, इसको आपने वन कप गर्म पानी में बॉयल दे देना है जस्ट टू से थ्री मिनट के लिए। उसके बाद आपने छान के पी लेना है। लेमन स्क्वीज कर सकती हैं, हनी ऐड नहीं करना। इस नाइट टी का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ये आपका बेली कम करेगा, आपके इंच लूज होंगे, आपका वेट जो है वो लूज होगा, आपकी बॉडी डिटॉक्स होगी। इसको आपने डेली ज़रूर इस्तेमाल करना है, इसके बहुत अमेजिंग रिजल्ट हैं। नाइट टी और मॉर्निंग टी को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। इसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट टिप है उन लोगों के लिए जिनका वेट स्टक हो चुका है और वो काफी अरसे से diet plan फॉलो कर रहे हैं। उनके लिए ये टिप है कि उन्होंने एक हफ्ते के लिए अपनी डाइट छोड़ देनी है और खूब सारा खाना पीना है, जो खाना चाहती हैं वो एक हफ्ते के लिए खाएं। उसके बाद आप दोबारा से अपने diet plan पे आए तो उसके बाद आपकी बॉडी एकदम से स्टक वेट लूज करेगी। जहां पे आपका वेट स्टक हो जाता है और diet plan आप फॉलो कर रहे होते हैं, वहां पे आप कुछ दिनों के लिए diet plan छोड़ दें और दोबारा स्टार्ट करें, आपका स्टक वेट जो है वो लूज हो जाएगा। तो ये था NOVEMBER WEIGHT LOSS CHALLENGE। जो जो एक्सेप्ट करना चाहता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और ये वीडियो अपने फ्रेंड एंड फैमिली सब में शेयर करें ताकि आप सब मिलकर जो है वो चैलेंज लें और जो भी आपके रिजल्ट होंगे वो भी आपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करने हैं। तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।